तो फ्रेंड्स, time and distance से Part 7, जिसमें हम ट्रेन्स पर बेस्ड जो क्वेश्चंस time and distance में पूछे जाते हैं उनको सोल्व करेंगे, और ट्रेन्स पर बेस्ड कैसे क्वेश्चंस जिनमें ट्रेन्स जो हैं एक दूसरे को क्रॉस कर रही होंगी, तो किस तरह के क्वेश्चंस होंगे और उन्हें किस तरह से सोल्व करना होगा, ये वीडियो जब आप देखेंगे तो अपने आप आपको क्लियर हो जाएगा। तो बेसिकली 6 पार्ट हम कंप्लीट कर चुके हैं time and distance से, जिनमें हमने डिफरेंट डिफरेंट तरह के क्वेश्चंस जो हैं उनको सॉल्व किया है, उनको डिस्कस किया है और देखा है कि किस तरह से हम कम से कम टाइम में उन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। जहाँ पर फॉर्मूला हम यूज़ कर सकते हैं वहाँ पर फॉर्मूला यूज़ किया है, जहाँ पर कॉन्सेप्ट के थ्रू हम क्वेश्चन को इजी सॉल्व कर सकते हैं, जल्दी सॉल्व कर सकते हैं, वहाँ पर कॉन्सेप्ट हमने यूज़ किया है। और जो व्यूअर्स फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर हैं, प्रीवियस पार्ट्स नहीं देखे हैं time and distance के और अदर पार्ट्स जो हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और रीजनिंग के देखना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके आप उन्हें देख सकते हैं। और हमारे इस चैनल को आप यहाँ पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब जब आप करेंगे तो पास में बेल का सिंबल आपको दिखाई देगा, उस पर भी आप क्लिक करें ताकि कोई भी नया वीडियो जब हम अपलोड करेंगे इस चैनल पर तो उसका नोटिफिकेशन आपको ईमेल के थ्रू उसी वक्त मिल जाएगा। तो आपकी प्रिपरेशन जो है कंटिन्यू बनी रहेगी, उस पर ब्रेक आपको नहीं लगेगा। तो ये जो पार्ट है अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में और कमेंट करें। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है समीर गहलोत, thetubeguru में आप सभी का स्वागत है। Time and distance से Part 7, trains crossing each other. तो फ्रेंड्स, इस पार्ट में हमारे दो फॉर्मूलाज काम आने वाले हैं। फर्स्ट है S one plus S two equals to L one plus L two divided by T, और सेकेंड फॉर्मूला है S one minus S two equals to L one plus L two divided by T. तो ये दो फॉर्मूलाज हैं जो हमारे इस पार्ट में, इस पार्ट से जुड़े हुए क्वेश्चंस को सोल्व करने में हमारे काम आएंगे। तो देखते हैं कि किस केस में हम इस फॉर्मूले को यूज़ करेंगे और किस केस में हम सेकंड फॉर्मूले को यूज़ करेंगे। तो फर्स्ट केस की बात करते हैं, जब ट्रेन्स जो हैं अपोजिट डायरेक्शन में हो। मान लीजिए एक ट्रेन ए है जो इस डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही है, बी ट्रेन जो इस डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही है, यानी कि दोनों ट्रेन्स जो हैं अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही हैं। ए की स्पीड है S one metre per second, length है एल वन मीटर, बी की स्पीड है S two metre per second और लेंथ है एल टू मीटर। और यहाँ पर एक और वेरिएबल है टी फॉर्मूला में, वो टी क्या है? टी टाइम है जो लिया जा रहा है ट्रेन्स के लिए जब वो एक दूसरे को क्रॉस कर जाएंगी। ठीक है, एक दूसरे को क्रॉस करने में लगने वाला टाइम यहाँ पर टी है। तो time taken by trains to cross each other. तो S1 यहाँ पर है स्पीड फर्स्ट ट्रेन की, S2 है स्पीड सेकंड ट्रेन की, L1 length first train की, L2 length second train की, और T क्या बता रहा है, टाइम जो लेंगी ट्रेन्स एक दूसरे को क्रॉस करने में। अब यहाँ पर S1 प्लस S2 हमने क्यों लिया है, रिलेटिव स्पीड का कॉन्सेप्ट हमने देखा था, जब भी दो बॉडीज अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही हैं तो रिलेटिव स्पीड जो है क्या हो जाएगी, उनका सम। तो S1 प्लस S2 हमने यहाँ किया है क्योंकि ट्रेन्स जो हैं अपोजिट डायरेक्शन में हैं। और सिंपली यहाँ पर स्पीड किस तरह से आएगी, स्पीड होती क्या है, Distance बाय टाइम, ठीक है। स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, Distance बाय टाइम। तो यहाँ पर Distance क्या है, L1 प्लस L2, भाई दोनों ट्रेन्स की अपनी अपनी लेंथ होगी और जब वो क्रॉस करेंगी तो पूरा क्रॉस करने में दोनों की ही लेंथ उतनी ही Distance कवर करनी होगी, ठीक है। दोनों की जितनी लेंथ है उतनी Distance कवर होगी जब वो एक दूसरे को क्रॉस करेंगी, तो Distance टोटल क्या हो जाएगी, L1 प्लस L2, और टाइम जितना वो लेंगी एक दूसरे को क्रॉस करने में तो टी की वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी। तो इस फॉर्मूले को इसलिए यूज किया है, रिलेटिव स्पीड है इस वजह से प्लस हुआ है S1 और S2 के बीच में, बाकी स्पीड के लिए Distance बाय टाइम। और अब बात करते हैं सेकंड केस की कि ये जो सेकंड फॉर्मूला है कब यूज होगा। तो जब भी ट्रेन्स एक सेम डायरेक्शन में ट्रेवल करेंगी तो ये फॉर्मूला यूज हम करेंगे। तो मान लीजिए ट्रेन ए जो है इस डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही है और बी भी इसी डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही है। ए की speed S one metre per second, A की लेंथ, ए ट्रेन की लेंथ एल वन मीटर, इसी तरीके से बी की, बी ट्रेन की speed S two metre per second और बी ट्रेन की लेंथ एल टू मीटर। अब किसी टाइम पर ट्रेन ए जो है बी को क्रॉस कर जाएगी। अब ए ट्रेन ही बी को क्यों क्रॉस करेगी, क्योंकि यहाँ पर हम ये मानकर चल रहे हैं एस वन ज़्यादा है एस टू से, ठीक है, एस वन ज़्यादा है एस टू से। अगर स्पीड ज़्यादा है ट्रेन ए की ट्रेन बी से तो क्रॉस कौन सी ट्रेन करेगी, ए ट्रेन करेगी। ओवरटेक कौन सी ट्रेन करेगी, ए करेगी। और यहाँ पर एक और वेरिएबल है टी, तो टाइम जो लगेगा क्रॉस करने में वो टी यहाँ पर बताएगा। तो time, T is the time taken by faster train To cross slow train, ठीक है। तो टी क्या है, टाइम है, वो टाइम जब फास्टर ट्रेन जो है स्लोअर ट्रेन को क्रॉस कर लेगी। और यहाँ पर S1 हमने ज़्यादा लिया है S2 से, इसी वजह से डिफरेंस हम यहाँ पर S1 माइनस S2 कर रहे हैं, ठीक है। तो ए की जो स्पीड है ज़्यादा है ट्रेन बी से, तो ए ट्रेन ओवरटेक करेगी ट्रेन बी को या फिर क्रॉस कर जाएगी ट्रेन बी को। इस वजह से रिलेटिव स्पीड क्या होगी, रिलेटिव स्पीड जब दोनों बॉडी जो है सेम डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही हैं तो उनकी स्पीड का डिफरेंस रिलेटिव स्पीड होगा। तो S1 माइनस S2 यहाँ पर किया है जो कि एक्चुअल स्पीड के इक्वल होगा, और स्पीड क्या हो जाएगी, L one plus L two divided by T. L one plus L two जैसा मैंने पहले बताया कि डिस्टेंस है, फर्स्ट ट्रेन की लेंथ, सेकंड ट्रेन की लेंथ। अब इस ट्रेन की लेंथ को एक तरह से क्रॉस करना है तो इस ट्रेन को पूरा आगे जाना होगा, ठीक है। तो डिस्टेंस कितनी ट्रेवल करनी होगी, यहां से लेकर भाई इतनी तो डिस्टेंस ट्रेवल करनी होगी, यहां से लेकर इतनी ट्रेवल डिस्टेंस करनी होगी। इसके बाद में ये जो डिस्टेंस है, ये जो डिस्टेंस है, जो भी इसकी लेंथ है ट्रेन की, ट्रेन ए की, वो भी पार करनी होगी। तो टोटल डिस्टेंस क्या हो जाती है, L one plus L two. तो total distance divided by time क्या हो जाएगी, स्पीड हो जाएगी। तो ये दो फॉर्मूलाज है जो हमारे काम आने वाले हैं और कब कब काम आएंगे वो सिचुएशंस मैंने आपको बता दी हैं। अब क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं। तो question number 1, a 180 metre long train crosses another 270 metre long train running in the opposite direction in 10.8 seconds. If the speed of the first train is 60 kilometer per hour, what is the speed of the second train in kilometer per hour? तो क्वेश्चन में कहा गया है एक 180 मीटर लॉन्ग ट्रेन 270 मीटर लॉन्ग ट्रेन को क्रॉस करती है 10.8 सेकंड में और वो अपोजिट डायरेक्शन में दौड़ रही हैं, अपोजिट डायरेक्शन में चल रही हैं। फर्स्ट ट्रेन की स्पीड दी गई है 60 किलोमीटर पर आवर और सेकंड ट्रेन की स्पीड के लिए हमसे पूछा गया है जो कि किलोमीटर पर आवर में हमें बतानी है। इसके लिए ऑप्शंस दिए गए हैं, first 80 kilometre per hour, second 90 kilometre per hour, third 150 kilometre per hour, fourth can not be determine, fifth none of these. तो देखिए सिचुएशन क्या है, दो ट्रेन्स हैं, ए और बी हम मान लेते हैं, अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही हैं, यानी कि ए जो है बी की तरफ ट्रेवल कर रही है, बी जो है ए की तरफ ट्रेवल कर रही है। ए की लेंथ दी गई है 180 मीटर और स्पीड दी गई है 60 किलोमीटर पर आवर।
बी के लिए लेंथ दी गई है, बी ट्रेन की लेंथ है 270 मीटर और स्पीड जो है वो नहीं दी गई है, उसको हमें फाइंड आउट करना है। अब दोनों ट्रेन जो है अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही हैं, अपोजिट डायरेक्शन में रनिंग है, तो फॉर्मूला कौन सा यूज होगा यहाँ पर, S one plus S two relative speed जो है सम ऑफ स्पीड हो जाएगा, भाई अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही हैं दोनों ट्रेन, और S one plus S two equal होगा L one plus L two divided by T के, जहाँ पर टी क्या है, टाइम, वो टाइम जिसमें दोनों ही ट्रेन्स एक दूसरे को क्रॉस कर जाएंगी, तो एक दूसरे को क्रॉस करने में लगने वाला टाइम जो है यहाँ पर टी है। अब वैल्यूज जो हैं वो पुट कर लेते हैं। भाई यहाँ पर फाइव वेरिएबल्स हमारे पास में है, S one, S two, L one, L two और टी। तो एस वन की वैल्यू हमारे पास में है, एस टू की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, एल वन की वैल्यू है, एल टू की वैल्यू है और टी की वैल्यू। टी की वैल्यू क्या है, यहाँ पर कितना टाइम लगाया है उन्होंने एक दूसरे को क्रॉस करने में, टेन पॉइंट एट सेकेंड, ठीक है, टेन पॉइंट एट सेकेंड। तो पुट कर लेते हैं values, S one sixty, S two हमें फाइंड आउट करना है, एल वन जो है one eighty plus L two कितना है two seventy divided by ten point eight. अब सिर्फ इन वैल्यूज़ को लेकर आप कैलकुलेट करेंगे तो आपका आंसर जो है रॉन्ग हो जाएगा। किस वजह से रॉन्ग होगा, जैसा मैंने प्रीवियस जो वीडियोस हैं उनमें आपको बताया हुआ है कि इक्वेशन में जो, अ, जितने भी वैल्यूज़ हैं उनकी यूनिट्स जो हैं सेम होनी चाहिए। अब यहाँ पर स्पीड जो है वो हम किलोमीटर पर आवर में ले रहे हैं, लेंथ यानी कि डिस्टेंस जो है वो हम मीटर में ले रहे हैं और टाइम जो है सेकंड में ले रहे हैं। तो या तो स्पीड जो है वो भी मीटर पर सेकंड में हो, या फिर हम क्या कर सकते हैं, जो डिस्टेंस और टाइम है उनको हम किलोमीटर और हार में चेंज कर लें, ठीक है। और कहा गया है क्वेश्चन में हमें किलोमीटर पर आवर में स्पीड बतानी है, तो हमें डिस्टेंस और टाइम को किलोमीटर और आवर में चेंज कर लेना चाहिए। और मैंने आपको बताया था कि मीटर पर सेकंड को आवर में चेंज करने के लिए हम एटीन बाई फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो वन मीटर पर सेकंड को eighteen by five kilometre per hour हम लिखते हैं। तो ये जो वैल्यू है एक तरह से मीटर पर सेकंड में है, ठीक है। ये जो वैल्यू है एक्चुअल में मीटर पर सेकंड में है, तो इसको हम 18 डिवाइडेड बाई 5 से मल्टीप्लाई कर दें तो ये जो वैल्यू है किलोमीटर पर आवर में आ जाएगी, ठीक है, किलोमीटर पर आवर में आ जाएगी। भाई distance divided by time speed होती है, यहाँ पर मीटर पर सेकंड में थी, हमें किलोमीटर पर आवर में चाहिए थी, तो 18 बाई 5 से हमने मल्टीप्लाई कर लिया। तो अब सोल्व कर लेते हैं इसे।
तो देखिए सिक्सटी प्लस एस टू कितना हो जाएगा, one eighty plus two seventy, four fifty, इसको डिवाइड करना है 10.8 से इंटू एटीन डिवाइडेड बाई 5। अब 450 डिवाइड होगा 5 से 90 टाइम, यहाँ से डेसिमल हटाते हैं हम तो 10 मल्टीप्लाई में आ जाएगा, 18 से ये डिवाइड होगा 6 टाइम, ठीक है, 18 इंटू सिक्स वन जीरो एट हो जाता है। और 6 से 90 जो है डिवाइड नहीं होगा, लेकिन 3 से डिवाइड हो जाएगा, 3 से डिवाइड होगा ये 30 टाइम और ये डिवाइड होगा 2 टाइम, 10 डिवाइड होगा 5 टाइम 2 से, तो 30 इंटू फाइव कितना हो जाएगा 150। और 60 प्लस एस टू यहाँ पर दिया गया है तो एस टू की वैल्यू क्या आ जाएगी 150 माइनस सिक्सटी, 150 माइनस सिक्सटी कितना हो जाएगा 90। तो एस टू की जो वैल्यू आई है हमारे पास में वो 90 आई है, 90 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। यूनिट्स हमने चेंज कर ली थी तो स्पीड हमारे पास में क्या आएगी, किलोमीटर पर आवर में आएगी। और स्पीड कितनी आई है सेकंड जो ट्रेन है उसकी 90 किलोमीटर पर आवर। तो कौन सा ऑप्शन राइट होगा यहाँ पर, ऑप्शन सेकंड। तो फ्रेंड्स डायरेक्ट फॉर्मूला आपको पुट करना है, काफ़ी इजी क्वेश्चन है, सिर्फ वैल्यूज आपको देखनी है कि वो सेम यूनिट्स में है या फिर नहीं। अगर नहीं है तो उनको आप चेंज कर लीजिए। और जैसा मैंने बताया हुआ है टाइम आप बचा सकते हैं, जो भी अनवांटेड स्टेप्स हैं जो हमने लिखी हुई हैं, पेपर वर्क हमने किया है, उनको आप हटा दें तो टाइम आपका बच जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 2। A train B speeding with 120 kilometre per hour crosses another train C running in the same direction in 2 minutes. If the length of the train trains B and C be 100 meter and 200 meter respectively, what is the speed in kilometer per hour of the train C? तो एक ट्रेन बी है जो कि 120 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है और ट्रेन सी को क्रॉस करती है, और कितने मिनट में क्रॉस करती है, 2 मिनट में क्रॉस करती है। लेंथ दी गई है, ट्रेन बी की लेंथ है 100 मीटर, ट्रेन सी की लेंथ है 200 मीटर। तो हमें ट्रेन सी की जो स्पीड है किलोमीटर पर आवर में वो बतानी है। इसके लिए ऑप्शंस दिए गए हैं, फर्स्ट 111, सेकंड 123, थर्ड 127, फोर्थ 129, फिफ्थ नन ऑफ दीज। तो देखिए सिचुएशन क्या है, ट्रेन बी है जो कि इस डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही है और ट्रेन सी है जो उसी डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही है जिस डायरेक्शन में बी ट्रेवल कर रही है। बी की स्पीड दी गई है 120 किलोमीटर पर आवर, लेंथ दी गई है 100 मीटर। इसी तरीके से सी की लेंथ तो दी गई है जो कि है 200 मीटर, बट स्पीड नहीं दी गई, वो हमें फाइंड आउट करनी है।
अब कहा गया है कि बी जो है सी को क्रॉस कर जाती है, ठीक है, बी जो है सी को क्रॉस कर जाती है तो उसे कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करनी होगी, सी की जितनी लेंथ है, ठीक है, सी ट्रेन की जितनी लेंथ है वो तो ट्रेवल करनी ही होगी, साथ में उसकी जो लेंथ है, ट्रेन बी की जो लेंथ है उसको भी ट्रेवल करना होगा, ठीक है, पूरी डिस्टेंस ट्रेवल करनी होगी। तो यहाँ पर एक तो रिलेटिव स्पीड जो है वो क्या होगी, S one minus S two, जो कि इक्वल होगी L two plus L one divided by T के। टी यहाँ पर क्या है, जो फास्टर ट्रेन है स्लोवर ट्रेन को क्रॉस करने में जितना टाइम लेगी वो टाइम यहाँ पर टी है। और यहाँ पर हमने S one minus S two क्यों किया है, दोनों ही ट्रेन सेम डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही हैं तो रिलेटिव स्पीड जो है वो स्पीड्स का डिफरेंस होगा। और S one minus S two ही क्यों किया है, क्योंकि हम ये मानकर चल रहे हैं बी ट्रेन की जो स्पीड है वो सी ट्रेन की स्पीड से ज़्यादा है, तो S one minus S two. Values put कर लेते हैं। एस वन कितना है वन ट्वेंटी, एस टू हमें फाइंड आउट करना है, L two two hundred metre, L one hundred metre divided by T. Time कितना लगा है, टाइम लगा है टू मिनट, ठीक है। तो यहाँ पर पहले तो हमें, अ, जो यूनिट्स हैं उनको इक्वल करना होगा। अब लेंथ जो है, डिस्टेंस जो है वो मीटर में है, टाइम यहाँ पर मिनट में है। तो लेंथ को किलोमीटर में चेंज करने के लिए हमें वन थाउजेंड से डिवाइड करना होगा और मिनट को हार्स में चेंज करने के लिए हमें सिक्सटी से डिवाइड करना होगा। तो देखिए एक तरह से इक्वेशन बन क्या जाती है, यहाँ पर 200 प्लस 100 कितना हो जाएगा 300। तो 300 को डिवाइड करना है 1000 से और 2 को हमें डिवाइड करना है 6 से। तो यहाँ पर हो जाएगा 120 minus S two equals to three hundred divided by one thousand into six C divided by two. और क्यों किया हमने ऐसा, क्योंकि पार्ट वन में मैंने आपको बताया था कि वन किलोमीटर जो है वो इक्वल होता है वन थाउजेंड मीटर के। तो वन मीटर की वैल्यू अगर हमें निकालनी है तो हम वन बाय वन थाउजेंड से जो भी वैल्यू है उसको मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो इस वजह से तो हमने वन बाई वन थाउजेंड से यहाँ पर मल्टीप्लाई किया और वन आवर जो है सिक्सटी मिनट के इक्वल होता है, तो वन मिनट, वन मिनट की वैल्यू जो है उसको निकालने के लिए हमें वन बाई सिक्सटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इस वजह से वन बाई सिक्सटी से हमने यहाँ पर मल्टीप्लाई किया है, ठीक है। टू को वन बाई सिक्सटी से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो वो सिक्सटी जो है न्यूमरेटर में चला जाएगा।
अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते तो टू ज़ीरो से टू ज़ीरो कैंसिल, वन ज़ीरो से वन ज़ीरो कैंसिल, टू से सिक्स डिवाइड होगा थ्री टाइम, यहाँ पर कितना आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, ठीक है। तो एस टू की वैल्यू क्या आ जाएगी, एस टू को हम उधर ले जा सकते हैं, नाइन को हम इधर लाएंगे तो वन ट्वेंटी माइनस नाइन कितना हो जाएगा, one twenty minus nine, one hundred eleven. और यहाँ पर दिया गया है स्पीड जो है किलोमीटर पर आवर में होनी चाहिए, तो किलोमीटर पर आवर में होगी स्पीड, क्योंकि यूनिट्स जो है हमने चेंज कर ली है। स्पीड यहाँ पर किलोमीटर पर आवर में थी, तो स्पीड यहाँ पर कितनी आ गई है, 111 किलोमीटर पर आवर। कौन सा ऑप्शन राइट होगा, ऑप्शन फर्स्ट। तो फ्रेंड्स क्वेश्चंस जो हैं काफ़ी इजी हैं, अगर फॉर्मूला आपको ध्यान है तो बहुत अच्छी बात है, वरना आपको रिलेटिव, अ, स्पीड का जो कॉन्सेप्ट है वो ध्यान में होना चाहिए, और ये ध्यान में होना चाहिए कि ट्रेन जब एक दूसरे को क्रॉस करेंगी तो टोटल डिस्टेंस जो कवर होगा वो, अ, अनदर ट्रेन की लेंथ और जो ट्रेन है उसकी लेंथ दोनों का सम होगा। तो ये आपको पता होना चाहिए, तो इजीली इस तरह के क्वेश्चंस को आप सोल्व कर पाएंगे। आई होप फ्रेंड्स आपको मेरा ये वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर करें और कमेंट करें। अगर आपका कोई भी डाउट है तो एफबी पर हमारा ग्रुप बना हुआ है thetubeguru नाम से, आप वहां पर अपना डाउट लिखिए, 24 आवर्स के अंदर में आपको उसका सोल्यूशन मिल जाएगा। जिन व्यूवर्स ने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो यहाँ पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब भी कोई नया वीडियो हम अपलोड करें इस चैनल पर तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।